Good morning my dear student आज हम लोग binary search tree के बारे में पढ़ रहे हैं। Binary search tree क्या होता है? हम उसको किस तरीके से ड्रॉ करते हैं? उसका कुछ रूल एंड रेगुलेशन होता है जो कि हम पहले से यहाँ लिखे हुए हैं कि binary search tree satisfy the following rule. ये सारा रूल को फॉलो करता है। कौन कौन सा रूल है? रूल नंबर वन ये है the value of the key in the left child और left sub tree is less than the value of the root. यानी कोई भी हम बाइनरी ट्री क्रिएट करते हैं तो उसमें एक लेफ्ट चाइल्ड होते हैं एंड दूसरा राइट चाइल्ड होता है, है ना। तो सपोज that कोई हम न्यूमेरिक वैल्यू लेते हैं, उसका नोड क्रिएट करते हैं। Suppose that there is a node, है ना, सपोज टेन नोड है, है ना। ये एक न्यूमेरिक नंबर का नोड बनाए हुए हैं, इसका एक लेफ्ट चाइल्ड होगा एंड एक राइट चाइल्ड होगा, है ना। तो यहाँ पर पहला रूल में बोल रहा है कि the value of the key, यानी कि टेन क्या है, एक की है, the value of the key in left child और left sub tree is less than the value of the root. यानी ये रूट नोड से लेफ्ट चाइल्ड का कोई भी एक नोड इससे छोटा होगा, या इस यहाँ पर जो भी हम लेफ्ट सब ट्री क्रिएट होगा वो भी इस लेफ्ट ये रूट नोड से छोटा होगा, है ना। एंड दूसरा क्या रूल है कि उसी तरीके से सिमिलर रूल है, the value of the key in the right child और right sub tree is more than और equal to the value of the root. हम लोग राइट साइड में कोई भी राइट चाइल्ड हो गए, सपोज that यहाँ पर एक नोड है, हम एग्जांपल के तौर पर देखते हैं कि एक नोड है जिसको रूट नोड बोलते हैं, वो टेन है, है ना, ये रूट नोड है, रूट नोड। इसका लेफ्ट चाइल्ड कभी भी क्या होगा, लेफ्ट चाइल्ड या लेफ्ट सब ट्री वो हमेशा क्या होगा, छोटा होगा इस किससे, रूट नोड से। तो यहाँ पर सपोज that हम क्या रखते हैं कि यहाँ पर seven, seven is a node, left node which is smaller to root node. फिर राइट चाइल्ड कौन सा होगा, राइट चाइल्ड हमेशा होगा इस रूट नोड से बड़ा होगा। तो यहाँ पर suppose that twelve is a root node which is greater than the root node. तो यहाँ पर हम लोग क्या करें, ये एक बाइनरी ट्री की क्रिएट किए। अब इसका भी, इसका सब ट्री बना, लेफ्ट चाइल्ड का सब ट्री भी बन सकता है यहाँ पे। तो यहाँ पर हम लोग सब ट्री कभी भी क्रिएट करेंगे तो ये ध्यान देंगे कि सब ट्री जो भी क्रिएट होगा वो रूट नोड से छोटा होगा। तो यहाँ पर सपोज that हम मान लो इंसर्ट करना है कोई नंबर फाइव, तो फाइव क्या है, फाइव देखेंगे तो कंपेयर जब भी हम लोग किया जाएगा तो रूट नोड से, रूट नोड क्या है टेन है, और फाइव इंसर्ट करना है, एक फाइव नंबर को इंसर्ट करना है, एक नोड को इंसर्ट करना है, तो वह कहाँ इंसर्ट होगा, तो इंसर्ट किया जाएगा अगर, तो यहाँ से कंपेयर करेंगे तो ten is less than, ten is greater than five, तो फाइव कहाँ होगा, लेफ्ट साइड में होगा। अब लेफ्ट साइड में आते हैं तो यहाँ लेफ्ट साइड में हम आए तो ये एक सेवन नोड है, लेफ्ट नोड है, है ना। तो यहाँ पर कंपेयर करेगा उस वक्त में क्या होगा, ये सेवन रूट नोड बन जाएगा मेरा, और यहाँ पे रूट नोड जो है उससे कंपेयर करेगा कि ये लेफ्ट चाइल्ड में है या राइट चाइल्ड में है, है ना। तो five is less than seven, तो हम लोग लेफ्ट चाइल्ड में यहाँ पर फाइव को इंसर्ट कर देंगे, है ना। तो इसी तरीके से जब भी कोई भी नोड होगा इधर हम लोग इंसर्ट करेंगे, वो रूट नोड से कंपेयर करते हुए सारे नोड से कंपेयर करेगा, जो छोटा होगा वो लेफ्ट साइड में जाएगा और जो रूट, जो नोड बड़ा होगा वो राइट साइड में जाएगा। यही कंसेप्ट है binary search tree का। तो हम लोग क्या करेंगे, अभी एक binary search tree को ड्रॉ करेंगे, है ना, इंसर्ट करेंगे कुछ नंबर को और ड्रॉ करके देखेंगे कैसे हम लोग वो binary search tree क्रिएट किया जाता है, है ना। क्वेश्चन है draw binary search tree by inserting the following number. कौन कौन से नंबर है यहाँ पे? तो suppose that first one is twelve, seven, nine, twenty, five, eleven, six, eighteen, forty four, fifty and thirty two. ये एक नंबर है, इसको क्या करना है, हमको इंसर्ट करना है, है ना। इंसर्ट करना है कहाँ पे, इस इंसर्ट करके, और हमको क्या करना है कि binary search tree क्रिएट करना है। तो क्रिएट करना है तो ये सारे रूट नोड, ये सारे नोड है, है ना। तो सबसे लेफ्ट से राइट साइड में हम लोग मूव करेंगे, ये क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। लेफ्ट सबसे पहला नोड कौन सा, twelve. Twelve is a root node, है ना। ट्वेल्व हम क्या करेंगे, रूट नोड क्रिएट करेंगे यहाँ पे। Twelve is a root node, है ना। अब उसके बाद हम लोग, उसके बाद कौन सा नोड है, सेवन। सेवन जो नोड है वो ट्वेल्व से कंपेयर हम लोग करेंगे कि वो सेवन किस साइड है, यानी seven is less than root node, है ना। तो सेवन कहाँ आएगा, लेफ्ट साइड में, यहाँ पर इंसर्ट हो जाएगा। सेवन छोटा है ट्वेल्व से तो लेफ्ट साइड में आ गया। अब नाइन क्या है, नाइन भी छोटा है, है ना, नाइन भी छोटा है ट्वेल्व से, तो अब नाइन कहाँ पर होगा, राइट साइड में तो होगा नहीं, लेफ्ट साइड में होगा ट्वेल्व के। तो यहाँ पे हम लोग यहाँ पे कंपेयर करेंगे सेवन से। अब वहाँ पर जाने के बाद यहाँ पर ये सेवन क्या होगा, रूट नोड बन गया। अब सेवन के लेफ्ट साइड में होगा या राइट साइड में होगा, तो जो ग्रेटर होता है रूट नोड से वो राइट साइड में होता है। तो नाइन क्या होगा, यहाँ पे राइट साइड में इंसर्ट किए, है ना। फिर उसी तरीके से ट्वेंटी, तो ट्वेंटी कहाँ से हम लोग अब इंसर्ट करना है, ट्वेंटी कहाँ पर होगा, किस साइड में हम लोग इसको इंसर्ट करेंगे। तो सबसे पहले कंपेयर किया जाता है रूट नोड से, यहाँ से कंपेयर करते स्टार्ट करेंगे और देखेंगे किधर होगा। तो हम ट्वेंटी लेफ्ट साइड होगा या राइट साइड, तो ट्वेंटी बड़ा है तो राइट साइड में होगा, राइट साइड में आया तो कोई नोड नहीं है तो यहाँ पर ट्वेंटी इंसर्ट हो गया। उसी तरीके से फाइव, फाइव को इंसर्ट इसके बाद करना है, तो फाइव कहाँ पर इंसर्ट होगा, तो फाइव को इंसर्ट करने के लिए हम लोग अब देखेंगे फाइव बड़ा है या छोटा, रूट नोड से कंपेयर करेंगे तो फाइव लेफ्ट साइड में होगा। फिर इधर लेफ्ट साइड में आने के बाद ये एक लेफ्ट चाइल्ड है, है ना, लेफ्ट चाइल्ड है और ये एक सब ट्री बना हुआ है। तो इस सब ट्री में ये क्या है, ये सब ट्री जो है यहाँ पर ये सब ट्री है, इस सब ट्री में हम लोग ये सेवन जो है क्या है, एक रूट नोड है। अब सेवन के लेफ्ट में होगा या राइट में होगा, है ना। तो यहाँ पर फाइव क्या होगा, यहाँ पर हम लोग स्मॉलेस्ट है इस रूट नोड से, तो यहाँ पर हम लोग फाइव को इंसर्ट कर देंगे, है ना। ये नहीं कि हम यहाँ पर लेफ्ट साइड में है, सेवन से कंपेयर जब किया जाएगा तो सेवन रूट नोड हो गया और उसको फाइव उससे छोटा है तो ये लेफ्ट साइड में आ गया, है ना। फिर उसी तरीके से एलेवन, एलेवन को इंसर्ट करना है तो एलेवन को किधर जाएगा, फिर हम शुरू रूट नोड से यहाँ से कंपेयर करेंगे, eleven is smaller than twelve, तो ये स्मॉलर नोड कहाँ लेफ्ट साइड में आएगा, तो लेफ्ट साइड में आएगा। फिर यहाँ पर सेवन से कंपेयर करेंगे तो सेवन से कंपेयर करने के बाद इलेवन क्या है, बड़ा है तो वो राइट साइड में आ गया, है ना। तो यहाँ पर राइट साइड में आ गया। अब ये एक रूट नोड बना हुआ है, है ना, नाइन क्या है, एक रूट नोड है। तब यहाँ पर इलेवन किधर होगा, लेफ्ट साइड में होगा या राइट साइड में होगा, इलेवन बड़ा है तो राइट साइड में होगा, है ना। फिर उसके बाद सिक्स, सिक्स को इंसर्ट करना है तो सिक्स कहाँ पर इंसर्ट होगा, तो सिर्फ सिक्स यहाँ से फिर से कंपेयर करेंगे तो सिक्स इधर लेफ्ट साइड में आएगा। फिर यहाँ से कंपेयर करेंगे तो इधर तो ऑलरेडी फिल है, ये नंबर फिल है, सेवन <clears throat> यहाँ पर लेफ्ट साइड में आएगा। तो यहाँ पर सेवन से कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में ही सिक्स को होना चाहिए, तो सिक्स में इधर लेफ्ट साइड में चला आया सिक्स। फिर यहाँ से हम लोग कंपेयर करेंगे फाइव रूट नोड बन गया। अब सिक्स किधर जाएगा, लेफ्ट या राइट, तो राइट में आ जाएगा सिक्स। फिर एटीन, एटीन को इंसर्ट कराना है तो एटीन किधर जाएगा, लेफ्ट या राइट, तो राइट साइड में आएगा। फिर यहाँ पर ट्वेंटी या रूट नोड बन गया ये सब ट्री का, तब इसमें एटीन किधर आएगा, तो लेफ्ट साइड में आएगा, है ना। फिर उसी तरीके से forty four, forty four twelve से बड़ा है तो इधर राइट साइड में आया, ये रूट नोड है ट्वेंटी, ट्वेंटी से फोर्टी फोर बड़ा है तो यहाँ राइट साइड में आएगा फोर्टी फोर, है ना। फिर उसके बाद फिफ्टी, फिफ्टी इस साइड में राइट साइड में आएगा। अब ट्वेंटी से क्या है, बड़ा है फिफ्टी, तो क्या होगा, फिफ्टी राइट साइड में आएगा। अब फोर्टी फोर रूट नोड हो गया, फोर्टी फोर का राइट साइड में आएगा फिफ्टी, है ना। फिर थर्टी टू, थर्टी टू कहाँ पर आएगा, थर्टी टू भी ट्वेल्व से बड़ा है तो इधर आ गया, है ना, इस साइड में आएगा। फिर इधर आने के बाद ट्वेंटी से <clears throat> बड़ा है या छोटा है, तो ट्वेंटी से बड़ा है तो राइट साइड में आ गया। फिर फोर्टी फोर से बड़ा है या छोटा है तो छोटा है, तो छोटा है तो लेफ्ट साइड के किधर होता है <coughs> थर्टी टू। तो इस तरीके से हम लोग क्या होता है binary search tree को ड्रॉ करेंगे, है ना। अब binary search tree इस तरीके से हम लोग क्रिएट करते हैं कि कंपेयर करते हैं, हमेशा रूट नोड से कंपेयर करते हैं, और रूट नोड से कंपेयर करने के बाद हम लोग चेक करते हैं कि किस साइड में वो लेफ्ट साइड सब ट्री की तरफ इंसर्ट हो रहा है या राइट सब ट्री की तरफ इंसर्ट हो रहा है। अगर लेफ्ट सब ट्री के पास साइड में होता है तो लेफ्ट सब ट्री के तरह हम लोग रूट नोड को लिखते जाते हैं, उसी तरीके से binary search tree को बनाते हैं, है ना। तो इसमें इंसर्ट करना एंड डिलीट करना दो रूल को सीखना है कि किस तरीके से हम लोग इंसर्ट करते हैं किसी रूट नोड को। अब ये binary search tree जो क्रिएट हो गया, इसमें से किसी भी एक रूट नोड को, कहीं भी एक रूट नोड को इंसर्ट किया जा सकता है, या किसी भी रूट नोड को या किसी भी नोड को हम लोग डिलीट करेंगे तो उसका अलग एक प्रोसेस होता है कि कैसे हम लोग डिलीट करते हैं, उसको नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे। ठीक है, thank you.